ये मामला 2019 से परिवादी रणछोड़ा राम द्वारा सेक्शन तेरह का तलाक का मामला चल रहा था, रणछोड़ा राम बनाम पुष्पा देवी। इस मामले में सर्वप्रथम इनके मध्य चार सौ अंठानवे के केस भी हुए और भी भरण पोषण के केस भी कोर्ट में चल रहे थे। आज लोक अदालत की भावना से प्रेरित होकर राष्ट्रीय लोक अदालत में रणछोड़ा राम ने और पुष्पा देवी जी ने साथ बैठ के लोक अदालत की भावना से प्रेरित होकर आज सेक्शन तेरह के साथ साथ अन्य जो चार सौ अंठानवे और भरण पोषण के जो मुकदमे कर रहे थे, वो सारे मुकदमों में आज लोक अदालत की भावना से प्रेरित होकर कंप्रोमाइज़ कर लिया है। अब राजी खुशी से ही है, एक पति पत्नी की तौर पे वापस अपना घर बसाया है। तो आज हमारे पूरे कोर्ट परिसर में, न्यायालय परिसर में और उसके साथ साथ अधिवक्ताओं में, इनके परिवारजनों में और जो हमारी लोक अदालत की कमेटी है, उस पूरी कमेटी को खुशी है। एक परिवार को हमने अच्छे से जोड़ के और वापस इनके घर पर राजी खुशी भेजा है। इससे परिवार में भी अच्छी खुशी का माहौल है और हम लोक अदालत की भावनाओं पे टाइम टू टाइम हमेशा इस प्रकार की समझाइशें करके कई तरह के मुकदमे ख़त्म करवा रहे हैं और हमारी भी भावनाएँ इनके साथ जुड़ी हैं और ये खुश रहें।
जिस वक्त सब लोक अदालत में मालाएँ
देखो क्या होता है कि कई बार छोटी छोटी बातों पे मन मुटाव हो जाता है। उन मन मुटावों को कोर्ट में यहाँ आकर दोनों को समझाइश के माध्यम से समझाते हैं और इनका भला और बुरा क्या होगा इस तरह से कोर्ट में लड़ने से। इस तरह की सारी जो कोर्ट की बातें दोनों पक्षों को सुनाकर संतुष्टि करके और फिर वापस ज़िंदगी को नए सिरे से जीने के लिए इनको प्रेरित किया जाता है। इस प्रेरणा के स्वरूप वो आगे अपने जीवन का गुजारा करते हैं। तो उसके साथ साथ हमारे कोर्ट और हम भी जो ये कोर्ट में न्यायिक प्रक्रिया में काम कर रहे हैं, चाहे जुडिशरी अधिकारी हो या फिर वकील लोग हो, तो उनको भी कहीं ना कहीं मन में ये खुशी होती है कि हमने एक परिवार को जोड़ा है, उनको जोड़कर वापस साथ बिठाया है, तो उससे हमारे मन में भी ये खुशी होती है। तो हम भी यहाँ पे मिठाई फूल मालाएँ लेकर खुशियों में उसमें सबको शरीक करना चाहते हैं।
आज हमारे तलाक का मुकदमा चल रहा था रणछोड़ा राम और पुष्पा। तलाक पति की तरफ से तलाक की याचिका पति की तरफ से पेश की हुई थी, जिसमें बेंच द्वारा समझाइश की गई और उनके अधिवक्ता श्री ईश्वर सिंह जी राठौड़ और सुनील जी महाराजा द्वारा जी द्वारा भी खूब समझाइश की गई और वकील साहब पुरुषोत्तम जी द्वारा भी समझाइश की गई और इस समझाइश के कारण ये पति पत्नी अपना विवाद भूल के, जो कि करीब पाँच साल से चल रहा था, साथ में घर जा रहे हैं और अब राजीनामे से पूरी ज़िंदगी साथ बिताने को तैयार हुए हैं और हमारा मुकदमा ख़त्म हो गया राजीनामे से। समझाइश तो हम सभी के द्वारा की गई और हम पॉजिटिव वे में समझाइश करते हैं कि भाई लड़ने में कोई सार नहीं है और विवाद भूलना है तो पीछे की गलतियाँ या जो भी है वो विवाद भूल के आगे बढ़ो आप। और सम, आप देख रहे हो खुशी तो कितनी हम सबको हो रही है, जो भी यहाँ पे हाजिर है शायद आप लोग भी इतने खुश हैं, तो इसलिए जो राजीनामे से जाते हैं पक्षकार विवाद भूल के तो सभी को बहुत खुशी होती है।
तो लोक अदालत का जो मकसद होता है, इस तरह के फैसलों से वो मकसद बिल्कुल सार्थक होता है।
हाँ बिल्कुल, मकसद सार्थक होता है, ना किसी की जीत और ना किसी की हार। तो ये आप पक्षकारों को भी देखिए, दोनों हंसते हुए जा रहे हैं, एक दूसरे को माला पहनाई है इन्होंने, तो अब इनके मध्य कोई विवाद नहीं है, तो इसमें सभी की जीत है।
Thank you thank you.
धन्यवाद।